दोस्तों, हर तरफ डर का माहौल है, हर तरफ लोग recession की बात कर रहे हैं, बात कर रहे हैं फेड क्या करेगा, बात कर रहे हैं कि 2022 में जो अनसर्टेनिटी मार्केट में रही वो क्या वो 2023 में रहेंगी, क्या सारा माल बेच के भाग जाना चाहिए, क्या recession बेहद खतरनाक तरीके से बाजार में आने वाला है। जैसे बहुत सारे यूट्यूब वीडियोस में आपने देखा होगा कि बहुत लोग कह रहे हैं कि यूरोप, आधा यूरोप recession में ऑलरेडी आ चुका है, यूएस सिर्फ इतना सा दूर है recession से। अगर ये चीज़ डिक्लेयर हो जाती है कि वहाँ recession आ रहा है तो क्या शेयर बाजार औंधे मुंह गिरने वाला है? क्या 2008 से खतरनाक मंदी आने वाली है? क्या 2020 का जो कोविड का अटैक था stock market के ऊपर में, क्या उससे भी ज़्यादा बाजार क्रैश करेगा? ये बहुत सारे सवाल है हम सबके दिमाग में, हम सब डरे हुए हैं, समझ नहीं आ रहा है, ना ही कोई ढंग का आर्टिकल ऐसा मिल रहा है, ना ही कोई ऐसी वीडियो मिल रही है जहां से हमें कुछ क्लू मिले। दोस्तों, मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ, बड़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो रहेगी, हम बात करेंगे और शायद मेरी ये उम्मीद है कि इस वीडियो के अंत तक आते आते आप अपना डिसीजन खुद ले पाएंगे, किसी पे डिपेंड नहीं होंगे। हो सकता है आपको लगे कि मैं तेजी में बैठा हूँ या हो सके आपको लगे मंदी में बैठा हूँ। आप अपना डिसीजन खुद लीजिएगा, क्योंकि जो डिसीजन आप अपने दिल और दिमाग से लेंगे वो आखिरी में आपकी हेल्प करने वाला है। हम इस वीडियो में पूरा अच्छे से देखेंगे कि बाजार में हो क्या रहा है, क्या डर है जो आपको दिखाया जा रहा है, क्या वो सच में वो डर है कि नहीं है। दोस्तों, बिल्कुल भी टेक्निकल बुकिश लैंग्वेज की बात नहीं करेंगे जो गूगल पे ऑलरेडी अवेलेबल है कि recession होता क्या है। Recession एक ऐसी स्थिति है जब देश दुनिया में मंदी की हाहाकार देखने को मिलती है। आप जीडीपी नेगेटिव चली आती है, ग्रोथ नेगेटिव चली आती है, आईआईपी नंबर्स, इंडस्ट्रियल डेटा खराब आने लगता है, एम्प्लॉयमेंट आपके हाथ से छूट जाती है, लोगों को रोजगार से निकाल दिया जाता है। जब recession बाजार में आता है तो IT companies में सबसे ज़्यादा मार होती है, रियल एस्टेट कंपनीज में सबसे ज़्यादा मार होती है, एनबीएफसीज में बहुत ज़्यादा मार होती है, कंज्यूमर ड्यूरेबल से बहुत बड़ी मार करती है। तो यहाँ पे ये समझा जाता है कि अगर हम 1929 की ग्रेट recession की बात करें या हम बात करें कि जब मार्केट जब भी सप्रेस हुआ है तो जब लोगों को नौकरी से हाथ धोना पड़ा है तो वो एक ऐसा मौका था जिसको हम कह सकते हैं हाँ recession थी। तो क्या अभी भी आ रहा है? हाँ, हर जगह कहीं ना कहीं recession तो है। Recession ऑलरेडी यूरोप में एंटर कर चुका है, recession ऑलरेडी यूएस में एंटर कर चुका है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो क्या इंडिया में नहीं होगा? इंडिया एक ऐसी इकोनॉमी जो यूएस के ऊपर इतनी ज़्यादा डिपेंडेंट रहती थी, जो यूएस में अगर कोई छींक भी मार दे तो हमारी इंडियन इकोनॉमी, हमारी इंडियन मार्केट्स क्रैश कर जाती थी बहुत बुरी तरह से। क्या वो सिनेरियो अब नहीं है? दोस्तों, जब से म्यूचुअल फंड्स हमारे यहाँ पे म्यूचुअल फंड सही है कैंपेन रन हुआ है बहुत ज़बरदस्त तरीके से, आप देखेंगे कि हर महीने 25 से 30 हज़ार करोड़ का एयूएम म्यूचुअल फंड्स के थ्रू हमारी stock market में आ रहा है। हम नेट बायर्स हैं और इसका एक फ़ायदा एक्चुअल में एफआईएस को मिल रहा है, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को मिल रहा है, जिनको एक अच्छा एग्जिट मिल जाता है किसी भी भाव पे। तो अगर आप सोच के देखिए, बड़े इन्वेस्टर्स को, स्मार्ट मनी को, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को, एफआईएस को अगर अच्छे तरीके से एग्जिट मिल पा रही है तो क्या वो दोबारा हमारे देश में निवेश नहीं करने आएंगे? पहली बात।
दूसरी बात करते हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, पुराने दिनों में जाते हैं तो एप्पल शायद टेन रुपीज़ के जी आता था, फाइव रुपीज़ के जी आता था, हम वही एप्पल आज टू हंड्रेड रुपीज़ के जी में खरीदते हैं, तो क्या तब से और आज में इन्फ्लेशन नहीं आई है? आई है। Inflation is a part of growing economies. जो भी इकोनॉमी ग्रो करती है इन्फ्लेशन उसका पार्ट है। अगर यूएस फेड की बात करें, जहां पे इंटरेस्ट रेट जहां दो परसेंट के आसपास हुआ करते थे, टेन ईयर बॉन्ड यील्ड अब हाईएस्ट पे है। दोस्तों एक टाइम पे क्या होगा मालूम है? अभी मिस्टर पावल जो हैं, अभी अमेरिका से जो मैसेज आ रहा है ना, वो बड़ा कंफ्यूजिंग है, वो बहुत कंफ्यूज हैं। अब सोच के देखिए, वो बात करते हैं कि हम इस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करेंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट को दो परसेंट पे लेके आ जाएंगे। क्या ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है? नहीं। बड़े बोल्डली मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से कहना चाहता हूं कि ये प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं होगा। और पूरे 2023 में इसी ड्रम को बजाते रहना कि भाई हम लेके आएंगे दो परसेंट, लेके आएंगे दो परसेंट, और बढ़ते बढ़ते भागते भागते पाँच परसेंट के ऊपर निकल जाएगा। तो क्या पाँच परसेंट के ऊपर जाके ब्रेक नहीं लगेगा? क्या ये पांच के ऊपर छह, सात, आठ, दस की बातें कर रहे हैं? तो यूएस का तो पूरा वर्ल्ड बर्बाद होने वाला है, सब इंटरकनेक्टेड है, ये सभी इकोनॉमीज एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड हैं। बट ऐसा नहीं होगा। एक टाइम के बाद में आपको ये कह दिया जाएगा अमेरिका की तरफ से, फेड की तरफ से कि बॉस अब हम चार परसेंट के आसपास का रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसको हम एक्सेप्ट करते हैं, यहाँ से इकोनॉमी को आगे लेके जाएंगे और हम एम्प्लॉयमेंट की बातें करेंगे, हम ग्रोथ की बातें करेंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे, कहीं ना कहीं वो चीज़ें एक्सेप्ट होनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो मेरा जो अनुमान है, जो मुझे लगता है शायद maybe within four five months maximum अगर ये रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ते भी रहते हैं, तो जो लेटेस्ट स्टेटमेंट थी फेड की तरफ से वो यही थी कि uh, जो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का जैन आने वाला है वहाँ पर हम पाँच परसेंट के आसपास की रेट ऑफ इंटरेस्ट देखने वाले हैं। तो क्या वहाँ पे ब्रेक लग सकते हैं? दोस्तों बड़ा इंपॉर्टेंट है ये समझना, ये साइकोलॉजी है। जब बाजार में डर का माहौल बने आपको खरीदार बनना चाहिए। मैंने आज दो दिन पहले ही अपने जो ट्रेडिंग मेंबर्स थे उनको बहुत ही क्लियरली कहा कि बेचो। क्यों बेचो? पहली बार पिछले आठ महीने में मैंने कहा कि अपनी पोर्टफोलियो को आधा कीजिए, लिक्विडेट कीजिए, क्योंकि शायद बाजार में यहां से करेक्शंस आएंगी, क्रैशेस नहीं होंगे। क्रैश में और करेक्शन में फर्क क्या है? Corrections are always healthy for the market. बाजार हमेशा से हायर हाई हायर लो के पैटर्न से बाजार ऊपर जाता है, वैसे ही लोअर हाई लोअर लो के पैटर्न से बाजार नीचे आता है। क्रैशेस होते हैं जब बाजार 40 परसेंट के आसपास करेक्ट करता है। ये मेरी डेफिनेशन, आपकी डेफिनेशन कुछ और हो सकती है। बट अगर 10-15 परसेंट की जो फॉल आती है उसको मैं करेक्शन कहूंगा, और ऐसी करेक्शंस में क्वालिटी कंपनीज शानदार रहती हैं, शानदार। आपको अपना पोर्टफोलियो बना के रखना चाहिए कौन सी कंपनीज आप हमेशा से नज़र में रखते हैं, आपकी वॉच लिस्ट में रहती है जिसको आप खरीदना चाहते हैं। तो अगर आपके पास एक वॉच लिस्ट नहीं है तो आपको शेयर बाजार में रहने का अधिकार नहीं है। तो आपके पास हमेशा एक वॉच लिस्ट होनी चाहिए। वो उस वॉच लिस्ट में टीसीएस हो सकता है, इन्फोसिस हो सकता है, रिलायंस हो सकता है, कोई भी ऐसा स्टॉक हो सकता है जो आपको पसंद है, जो आप लेना चाहते थे। मिड कैप हो सकता है, स्मॉल कैप हो सकता है, माइक्रो कैप भी हो सकता है, है ना। आपको तय करना है कि मेरी वॉच लिस्ट में कौन सा स्टॉक था जो मैं पहले लेना चाहता था, नहीं ले पाया, मिस हो गया। तो अगर इस बार वो करेक्शन में आपको स्टॉक दिखाई देता है तो उसको लेने में परहेज नहीं करना है। क्यों? क्या कंपनी बंद हो रही है? क्या बिजनेस बर्बाद हो रहे हैं? अगर कंपनी बंद नहीं हो रहे हैं, बिजनेस बर्बाद नहीं हो रहे हैं, तो छोटा मोटा recession, छोटी मोटी इन्फ्लेशन क्या आपके बाइंग के डिसीजन को हिला देगी?
दोस्तों, यही वो समय होता है जब बड़े-बड़े निवेशक, बड़े-बड़े इन्वेस्टर, स्मार्ट मनी यहाँ पे आके पैसा लगाते हैं, हर डिप पे इन्वेस्टमेंट करते हैं। यही एक स्ट्रैटेजी होती है उन लोगों की जो 4% की उस कैटेगरी में आते हैं जो वेल्दी हैं stock market से, और 96% के आसपास जो लोग ऑप्शंस ट्रेडिंग में लगे हुए हैं, फ्यूचर ऑप्शंस को ट्रेड करने में लगे हैं, खाली ये सोच के कि मैं अपनी सैलरी निकालूं, मैं रोज के हज़ार दो हज़ार रुपये बना लूं, वो टाइम पास कर रहे हैं। वो लोग इस क्रैश में, करेक्शन में बर्बाद हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे, बाहर हो जाएंगे। बट अगर आपका फोकस वैल्यू बाइंग है, आपका फोकस वैल्यू इन्वेस्टिंग है, अगर आपका फोकस वेल्थ क्रिएशन है, अगर आप stock market से वाकई लखपति करोड़पति बनना चाहते हैं तो आपको इस आर्ट को सीखना होगा, आपको इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करने देना है, जाने नहीं देना है अपने हाथ से, क्योंकि पावेल कुछ भी कहे, यूएस कुछ भी कहे, कुछ महीनों में तो ये सब ड्रामा खत्म होना ही है। मैंने आपको याद होगा कुछ महीने पहले कहा था जब स्टील की जो ड्यूटीज़ थी हाई, अ, बढ़ाई गई थी, उसको रोल बैक कर दिया गया। अभी बहुत टाइम पहले एक न्यूज़ थी कि शुगर का जो एक्सपोर्ट है वो उसके ऊपर बैन कर दिया गया है। अब उसके ऊपर भी न्यूज़ आ रही है कि शायद उसके एक्सपोर्ट्स को हटा दिया जाएगा, जिसकी वजह से सभी शुगर सेक्टर्स की कंपनीज थी सभी के सभी ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट के ऊपर, अ, बहुत तेज़ी से भागी हैं। आपका ध्यान होना चाहिए वैल्यू पिकिंग के ऊपर, सेक्टर्स पिकिंग के अंदर में। आपको फॉर एग्जाम्पल मैं अगर इंफ्रा की बात करूँ, इंफ्रा मेरा हॉट फेवरेट है, किसके लिए? आने वाले 10 साल के लिए। क्योंकि अगर सरकार की बातें की जाए, सरकार बात करती है वैल्यू की, सरकार बात करती है ग्रोथ की, सरकार बात करती है सड़कें बनाने की, सरकार बात करती है रेलवेज बढ़ाने की, सरकार बात करती है एविएशन इंडस्ट्रीज को ठीक करने की, सरकार बात करती है लॉजिस्टिक्स की, सरकार बात करती है इंफ्रा की, पावर की, सीमेंट की। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि सरकार की थीम क्या है, सरकार के साथ रहिए, सरकार स्टेबल है, सरकार क्या कर रही है उसके साथ इन्वेस्टमेंट कीजिए। आपको अगर लगता है कि स्पेशलिटी केमिकल्स में अगर इंप्रूवमेंट आनी है, ग्रोथ आनी है, तो वहां पे इन्वेस्ट कीजिए। आपको लगता है कि बैंकिंग अच्छी होने वाली है तो बैंकिंग में इन्वेस्ट कीजिए। बट एक लॉजिक होना चाहिए, डरना क्यों है? क्रैश आएगा, recession आएगा, देखा जाएगा। आप सोच के देखिए 2008 का क्रैश, या आप सोच के देखिए 2020 का क्रैश, क्या बाजार वहां से मल्टीप्लाई नहीं हुआ? एक कहावत है कि जो गिरा है उसको उठना ही है। एक और कहावत है कि शेयर बाजार हो चाहे इंसान हो, सबको ऊपर ही जाना है। तो जब आपके सामने वो मौका दस्तक दे रहा है कि recession आ रहा है, recession आ रहा है, लोग डरा रहे हैं, डरा रहे हैं, हर तरफ डर का माहौल है, ये माहौल क्रिएट किया जाता है, एक प्लानिंग होती है। आपको इस प्लानिंग में डरना नहीं है, आपको फर्दर प्लानिंग करनी है कि कितने पैसे कहां से इकट्ठे करने, सेविंग से निकालूं, फिक्स डिपॉजिट से निकालूं, या कहां से निकालूं बाजार में अपनी वैल्यू बाइंग करने के लिए। बिलीव मी, इस बार के क्रैश में या इस बार के करेक्शन में, चाहे वो 10% का हो, 15% का हो, किसी भी परसेंट का हो सकता है, आपने अगर इस समय बढ़िया शेयर नहीं चूज किए तो आप जिंदगी भर हाथ मलते रह जाएंगे, रोते रह जाएंगे, क्योंकि शायद इंडिया जिस बुल रन में है आप उसको एंटिसिपेट भी नहीं कर सकते। इंडिया की जो ग्रोथ स्टोरी है वो रियल है। अगर हम 5% 6% ग्रोथ की बात इंडिया में कर रहे हैं, वो रियल है, वो फेक नहीं है, बिल्कुल भी फेक नहीं है। आज पूरा वर्ल्ड हमारे यहाँ पे नजर गड़ा के बैठा है। और एक और फैक्ट आपको बता दूंगा इस, जिस हम एफ आई एस की बात करते हैं कि एफ आई एस ने पूरे साल में 2 लाख 3 लाख करोड़ का माल बेचा, वो निकल गए, वही एफ आई एस हमारे देश में शायद 40 से 50 लाख करोड़ से निवेशित हैं।
हमारे यहाँ पे सबसे बड़ा एफआई देश कौन है? वो यूएस है। मॉरिशस की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं बात कर रहा हूँ यूएस इकोनॉमी की। तो यूएस वाले इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं, वो एफआईज बन के आते हैं। आपको लगता है पता नहीं कौन एफआईज कहाँ मलेशिया सिंगापुर से आ रहे हैं, आ रहे हैं वहाँ से भी आ रहे हैं, बट सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा का जो चंक है अकेला यूएस से आ रहा है। सो इंडिया हमेशा से ग्रोथ स्टोरी थी, है और रहेगी। और जो इस पर शक कर रहे हैं वो मौका अपने हाथ से खो रहे हैं। दोस्तों मैं डरा नहीं रहा हूँ, ना ही आपको ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक करने की कोशिश कर रहा हूँ, बट जो सच है सच से सामना कर रहा हूँ। सच थोड़ा कड़वा होता है, ये मेरा सच है, आप अपना सच ढूंढने की कोशिश कीजिए। बाजार में रहना है तो सोच समझ के रहना है, सीख के रहना है, नहीं तो बाजार हमेशा से जुआ था और रहेगा। और उन लोगों के लिए जो बाजार को समझेंगे, यही असली गढ़ है वेल्थ क्रिएट करने का। Don't miss this opportunity. See you next video. Bye bye.